हेलो फ्रेंड्स वेल्ग में चैनल ब्यूटी एंड हेस्टाइल्स आज मैं आपके लिए लिए हूँ क्राउन टाइप हेस्टाइल क्राउन टाइप हेस्टाइल आप किस तरह से बनाए और जिससे आपके सारे जो हेर्स है वो कवर हो जाएंगे और बहुत ही सुदर लगेगा स्टाइट करें चलिए स्टाइट करते हैं दिखें काउन टाइप हेस्टाइल बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने हेर्स को सेंटर से टू सेक्शन में डिवाइट कर लें अब आपने क्या करना है अब आपने हेर्स को भी टू सेक्शन में ड कर लिए और इन्हें अच्छे से कॉम कर ले कॉम करके आपने एक साइड के हेर्स लेने हैं अब हम यहां से बनाना स्टार्ट करेंगे यह जो है जो हम ब्रेड नहीं हमने डाउनवर डारेक्शन में बनानी है अबवर डारेक्शन में नहीं बनानी कैसे यहां से मैंने थोड़े तब तक क्या हमारे सारे के सारेह जो एक पर्टिकुलर इसी फोर्मेशन में एक braid नहीं बन जाती थोड़े-थोड़े से hairs mix करने है और downward direction में जाना है थोड़े-थोड़े से hairs mix करने है यहां से और इसे downward direction में यही process हमने इसमें follow करना है थोड़े से hairs उठाएंगे downward direction से हम center में लेके जाएंगे hairs को और कब तक करेंगे जब तक कि हमारे सारे hairs जो है adjust ना हो जाएं अब देखिए यहां से downward direction में again यहां से इनको उठाना है और इसे downward direction में लेके जाना है इस तरहां से और पूरे hairs में जब यह आपकी देखिए हमारे सारे hairs जो है इसमें आ चुके हैं हमारे सारे hairs आ चुके हैं अब हमें क्या करना है ठीक है ओल्मोस सभी hairs आ चुके हैं अब हमें यहां से वॉल्यूम लेनी है किस तरहां इस तरहां से इसको थोड़ असा ना फ्लिक्स टाइप्स निकाल ले तो यहां पर हमने निकाल ली नहीं थी इस तरहां से और यहां से हमने वॉल्यूम लेनी है वॉल्यूम इसको साइड साइड से अपवड वाले hairs को पगड़के पूल करेंगे ऊपर इस तरहां इस तरहां से इसे ऊपर वाले fraction में pull up करेंगे और अब अपने नीचे तक इसको लेके आना है बनाते हुए अपनी पूरी braid को बनाते हुए नीचे तक आना है और यहां पर भी वॉल्यूम लेते हुए हम आएंगे यहां से भी हमने वॉल्यूम लेनी है अच्छे से वॉल्यूम लेंगे और हमारा जो एक पर्टिकुल देनी की एक सेक्शन यानि हाफ हमने टू सेक्शन में डिवाइड किया था ना तो हाफ हमने यह कर लिया है complete यह जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है इसको अच्छे से ब्रेड बना लें नीचे तक डाउनवर डारेक्शन तक आप इसे ब्रेड प्रिपियर कर लें अब ब्रेड प्रिपियर करने के बाद अगेन आपने यहां से भी सेम उसी तरह से वॉल्यूम क्रियेट करनी है यहां पे उसी तरह से बॉल्यब्स क्रीएंट करने यह동े है वॉल्यूम क्रीएट करके इसमेह रबर बेंडग डाल देले यहां पें हमने कर दबर बैंड डंद में तोह हमारा जुर एक सेक्षन है ना यह पूरा हो चुका है यह वाला सेक्शन कंप्लीट हो चुका है हमने यह पर वॉल्यूम ले लिए अच्छे से से सीम जो प्रोसेस है आपको अपने इस हेर्स के साथ भी करता है तो मैं आपको यह पूरा करके दिखाती हूँ यह से हमने यह किया है ना सीम में सो फ्रेंज हमने यहां पर भी सीम वे मे क्याइब कर लिए तो मैं आपस चंप सो हो गई है जैसे की आप देख रही हैं और आप हमने इसमें crown टार केच्टैल इस्सी का ही मित कैसे बनाना है आपने यह जो ब्रेड है ना यह वाल इव decision इसको back से लेके जाना है यहां से सीधा करके इस side और इस side ले जाकर इसके नीचे से निकालते हुए आप इसे यहां पे लेके आए आपको जादा उपर तक मत लेके आईएगा क्योंकि मेरे hairs जो हैं थोड़े बड़े हैं जिनके छोटे होते हैं ना यहां तक complete हो जाते हैं और यहां पर मैं you pin की help से इसे attach कर देती हूँ इस तरह से same इसको fold करते हुए इसको you pin की help से अच्छे से attach करेंगे इसको मने कर दिया है attach इसको fold करते हुए यही से fold करेंगे और downward direction से ही लेके आएंगे और यहां पर लाकर बाकि सभी hairs को हम यहां पर you pin की help से attach करतेंगे इस तरह से properly 2 और 3 you pins का use करें अपने सारे hairs को आपने यही पर ही adjust करना है ठीक है अब आपने यह next rest of यानि कि दूसरी वाली braid है उसको उठाना है और उसको लेके आना है उसको भी आपने यहां तक लाना है इस तरह से और यहां तक लाकर यहां पर यहां पर आपने इसको यू पिन से attach करना है आपने यू पिन लेनी है और इस से इस तरह से अच्छे से इसे attach करना है जो rest of years है इन्हें fold करेंगे यहीं से ही fold करके इन्हें downward direction से लेके जाएंगे opposite direction में और वहां से दूसरी side में भी अपने यहां पर पिन से इसे attach कर देंगे और इसको अंदर वले direction में ले जाकर यहां पर पिन से सभी hairs को attach कर दें और अपने जो sides हैं उन्हें protect करें कौन से यह वले sides इनको अच्छे से protect करें यहां पे भी और इस side भी दोनों side अच्छे से इन्हें protect करें और हमारा जो hair style है वो ready है तो यह है हमारा crown type hair style इस तरह से हम जो है beautiful सा crown type hair style जो है वो create कर सकते हैं तो यह है हमारा crown type hair style तो friends आप इस तरह से बहुत ही सुंदर और बहुत ही unique way में hair style create कर सकते हैं और बहुत अच्छा लगेगा तो I hope so कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो thank you यह वीडियो देखने के लिए और जाद अपडेटिंग वीडियो के लिए आप मेरी चैनल beauty and hair style जो मेरे subscribe कर सकते हैं Thank you Good bye